या वेल हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सबका आपके YouTube channel Balaji YT classes पे। आज हम लोग ऐसा करते हैं कि हमारे पास एक क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन है ये हमारे पास समलंब chaturbhuj से है। इसमें हमसे क्या कह रहा है, इसमें हमसे कह रहा है कि हमारे पास, इसका हमको हल चेक करना है, हमारे पास एक समलंब chaturbhuj है, तो हमने पहले से एक समलंब chaturbhuj ए बी सी डी बना लिया था, ठीक है। ये हमारे पास समलंब chaturbhuj है। इसमें कह रहा था कि जो दो भुजाएँ हैं, एक दिया है 27 सेंटीमीटर और एक दिया है 52 सेंटीमीटर, तो जो छोटी वाली भुजा होगी वो 27 सेंटीमीटर हो गई और जो बड़ी वाली भुजा यानी कि जो सी डी था वो कितना हो गया, 52 सेंटीमीटर हो गया, ठीक। अब कह रहा था कि जो दो अन्य भुजाएँ हैं, एक दिया है 25 सेंटीमीटर और एक दिया है 30 सेंटीमीटर, तो दो अन्य भुजाएँ ए डी और बी सी को हमने 25 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर बना दिया है। अब कह रहा था कि इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, तो चूंकि समलंब chaturbhuj का, समलंब chaturbhuj का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, वो आपका होता है एक बटे का दो गुणे समांतर भुजाओं का योग, समांतर भुजाओं का योग गुना ऊंचाई होता है, ठीक, गुना ऊंचाई होता है। यदि यहाँ से हम देखेंगे तो यहाँ से हमारे पास, यहाँ से हमारे पास समांतर भुजाओं का योग तो प्राप्त हो जाएगा, एक बटा दो भी दिया ही है। हाइट हमारे पास यानी कि ऊंचाई नहीं दिया है, तो सबसे पहले हमको क्या करना होगा, उसमें ऊंचाई ज्ञात करनी होगी। तो हमने क्या किया है, ए बी के ही हमने क्या किया कि जो हमारे पास ये ए डी है इसी के पैरेलल में एक हमने बी पी लिया है, इसी के हमने क्या लिया है, बी पी लिया है, तो जो कितना सेंटीमीटर हो गया है, 25 सेंटीमीटर, ठीक। अब हमारे पास यहाँ देखिएगा आप, तो यहाँ से बी, पी और सी एक हमारे पास त्रिभुज बन रहा है। क्या बन रहा है, त्रिभुज बी पी सी में यदि हम लोग देखें तो हमारे पास पता चल रहा है कि जो बी पी है, इसमें यदि देखिएगा तो बी पी जो है हमारे पास वो कितना दिया है, 25 सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा, बी सी कितना दिया है, बी सी दे रखा है 30 सेंटीमीटर। अच्छा, यहाँ से यदि हम पी सी देखें, यहाँ से यदि यहाँ तक पी सी देखें तो हमारे पास पी सी दे रखा है 25 सेंटीमीटर। अब हमको क्या करना है, इसमें से इसकी ये हाइट हमको ज्ञात करनी है। हाइट ज्ञात करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं। तरीका तो एक ये है कि यदि हमारे पास बी क्यू, ये जो हमने बी क्यू लिया है, यदि ये लंब है तो ये जो त्रिभुज एक और जो त्रिभुज दो बन रहा है, इस दोनों पे हम पाइथागोरस प्रमेय लगा लें और यहाँ से भी हम बी क्यू का मान ज्ञात कर लें, और बी क्यू हमारा क्या है, इसमें ऊंचाई है, इससे भी हमारा समलंब chaturbhuj का क्षेत्रफल प्राप्त हो जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका है कि त्रिभुज बी पी सी का क्षेत्रफल। अच्छा, बी पी सी का क्षेत्रफल क्या होगा? एक बटे का दो आधार गुणे का ऊंचाई। तो चूंकि इसमें ऊंचाई दिया नहीं है तो यहाँ से तो हम ये वाला सूत्र तो अप्लाई कर नहीं पाएंगे। तो जब ये वाला सूत्र अप्लाई नहीं करेंगे तो अब हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं त्रिभुज बी पी सी का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करेंगे? तो हीरोन्स सूत्र से। हीरोन्स सूत्र क्या होता है? हीरोन्स सूत्र होता है S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी होता है। अच्छा, जहां एस क्या होता है? जहां एस बराबर अर्ध परिमाप, ये हमारे पास क्या होता है? अर्ध परिमाप होता है। तो अब हम क्या करेंगे? अब हम सबसे पहले इसमें से एस ज्ञात करेंगे। एस क्या हो जाएगा? A plus B plus C. अच्छा, यहाँ से A plus B plus C क्या है? ये तीनों भुजाएं हैं जो हमारे पास ऐसे यहाँ त्रिभुज बन रही थी। तो मान लीजिए कि ये भुजा ए है, ये भुजा बी है और ये भुजा सी है। तो ये हमारा 30 सेंटीमीटर था, ये 25 सेंटीमीटर था और ये भी कितना था? 25 सेंटीमीटर, ठीक। और यहाँ पे हमारे पास एक बी क्यू क्या था? लंब था, यानी ऊंचाई थी। तो अब यहाँ से यदि हम s की वैल्यू प्राप्त करें तो s बराबर कितना हो जाएगा? A plus B plus C, यानी कि 25 25 50, 50 30 80, 80 बटे का दो, यानी कि s कितना आ गया? 40 सेंटीमीटर। अब हम क्या करेंगे? अतः अब यहाँ से हम लगा लेंगे हीरोन्स का सूत्र। S हमारे पास 40 आ गया, तो 40 माइनस ए, ए कितना दिया है? 30, तो ये हो जाएगा 10 गुना बी, यानी कि 40 में से 25 घटाएंगे तो 15, और सी, सी भी 25 है, यानी कि ये भी हो जाएगा 15। यहाँ से हमारे पास क्षेत्रफल कितना आ जाएगा? अंडर रूट 40 को यदि हम चाहें तो दो गुना दो गुना दस लिख सकते हैं, और गुना ये 10 है ही है, और दो बार हमारे पास 15 है ही है। यहाँ से देखें तो दो का भी पेयर बन गया, 10 का भी पेयर बन गया, 15 का भी पेयर बन गया, यानी ये कितना हो जाएगा? दो गुना दस गुना पंद्रह बराबर पंद्रह दूनी के तीस, तीस सॉरी पंद्रह दहा में डेढ़ सौ, डेढ़ सौ दूनी का तीन सौ, तीन सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारे पास क्या आ गया? क्षेत्रफल आ गया। किसका? इस त्रिभुज का। अच्छा, जब हमने इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाला है हीरोन्स फॉर्मूला से, तो हमारे पास ये वाला जो फॉर्मूला था एक बटे का दो बेस इंटू हाइट, इससे भी तो हम क्षेत्रफल निकाल सकते थे, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते थे। तो चलिए यहाँ से हम हाइट ज्ञात कर लेते हैं। तो एक बटे का दो बेस हमारे पास कितना दिया है? 25 सेंटीमीटर आधार दिया है। हाइट हमको ज्ञात करना है तो हाइट को एच बना देते हैं। और त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना आया है? 300 सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि हमारे पास 300 सेंटीमीटर आ गया।
अब हमने क्या किया है कि अब इसको हमने यहाँ से h की वैल्यू प्राप्त की, तो h की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 300, दो यहाँ क्या है डिवाइड में, इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में, और यहाँ पे 25 मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा तो डिवाइड में, यानी कि 25 12 300 और 12 दूने का 24। यहाँ से ऊंचाई हमको कितना मिल गया, 24 सेंटीमीटर। ठीक है, जब हमको ऊंचाई प्राप्त हो गई तो अब हम आसानी से क्या निकाल सकते हैं, अतः समलंब chaturbhuj ka khetrapal बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा दो गुना समांतर भुजाओं का योग, यानी कि बावन धन सत्ताईस गुना ऊंचाई, ऊंचाई कितनी आई है 24 सेंटीमीटर। बस इसको सॉल्व कर देना है। तो दो से ये कितनी बार में कट जाएगा, बारह दूना का चौबीस, बारह बार में। अब बावन और सत्ताईस मिलकर कितना हो जाएगा, पचास बीस सत्तर, सतहत्तर, यानी कि सतहत्तर गुना बाईस सेंटीमीटर स्क्वायर, या फिर बारह सते चौरासी के चार, ठीक, सॉरी ये नौ होगा, सात और दो नौ, सॉरी ये गलत है, यहाँ नौ होगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा बारह नवा एक सौ आठ के आठ हासिल दस और बारह सते चौरासी, चौरासी दस चौरानवे, यानी कि नौ सौ अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा क्या आ गया, ये हमारा इसका आंसर आ गया, समलंब chaturbhuj ka khetrapal हमको प्राप्त हो गया। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि वीडियो समझ में आया होगा। यदि वीडियो का कोई हिस्सा समझ में ना आए तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको कहाँ से हमको दोबारा बताना चाहिए। और वीडियो यदि पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको नए वीडियो की सूचनाएं आसानी से।